Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भूमिका मेकओवर से। देखिए, आज हम आपको आईब्रोज़ फिल करना सिखाते हैं, कैसे आप अपनी आईब्रोज़ को फिल करें, मतलब आईब्रोज़ को शेप दें। सबसे पहले आपको आईब्रोज़ को कराना है। अगर आपने आईब्रोज़ नहीं कराई हुई हैं तो आप आईब्रोज़ करा सकते हैं। तो देखिए, मैंने अपने कस्टमर की आईब्रोज़ को पहले अच्छे तरीके से उनको क्लीन कर लिया, जो एक्स्ट्रा बाल थे, एक्स्ट्रा हेयर थे। फिर मैंने उनकी आईब्रोज़ को अच्छे से देखा, उसके बाद मैंने स्टार्ट की। तो देखिए, मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगी, जो आपकी आईब्रोज़ की शेप है उससे ज़्यादा आपको ड्रॉ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो चीज़ें ओवर लगती हैं। और हमेशा एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप आईब्रोज़ करते हैं तो हमेशा अपनी आईब्रोज़ से एक नंबर लाइट शेड लेना है। अगर आपकी आईब्रोज़ नेचुरल ब्लैक हैं तो नेचुरल ब्राउन कलर आपको यूज़ करना है। अगर डार्क ब्लैक है तो लाइट ब्लैक कलर आपने यूज़ करना है। तो ये चीज़ें बहुत बहुत ध्यान रखने की, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपकी आईब्रोज़ बहुत ज़्यादा ओवर लगेंगी। तो ये देखिए, मैंने आईब्रोज़ पेंसिल ली, इन्हीं की मैचिंग की कलर की। आईब्रोज़ का कलर लेने के बाद मैंने हल्का हल्का उसको फिल किया। और देखिए, मैंने उसी जगह पे आईब्रोज़ को फिल किया जहाँ पे मुझे लगा ज़रूरत। आप कभी भी आईब्रोज़ करते हो, कुछ भी आप एक्स्ट्रा ड्रॉ ना करें कि आपकी आईब्रोज़ पतली है तो आप उसको ज़बरदस्ती मोटा कर लें। आपकी आईब्रोज़ अगर नीचे की तरफ है तो ज़बरदस्ती आप उसको ऊपर की तरफ करें। अगर ऐसा करोगे तो ओवर ही नज़र आएंगी। बस आपको जो चीज़ों की कमी है, जैसे कि थोड़ा बहुत कमी होती है कि उसको टेढ़ी है तो उसको शेप देना है। आईब्रोज़ को फिल करने का मतलब ही है कि उसको थोड़ा सा शेप देना। तो ये देखिए, मैंने अच्छे तरीके से उसको हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा सा, जहाँ मुझे लगा बहुत ज़्यादा हल्के हेयर लग रहे हैं तो हल्का हल्का मैंने आईब्रोज़ के शेड से मैंने उसको फिल किया। ये देखिए, इस तरीके से बहुत हल्के हल्के हाथों से आपको लगाना है, बहुत डार्क नहीं करना है, क्योंकि देखिए आप अगर हार्ड हाथों से आप करेंगे तो फिर वो बहुत ज़्यादा कलर एकदम आईब्रोज़ के ऊपर आएगा। और फिर ऐसे आईब्रोज़ का ब्रश लेके उसको अच्छे तरीके से मर्ज करना है, जो आपकी आईब्रोज़ का नेचुरल हेयर का जो कलर होगा वो आपके शेड के साथ मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी ओवर ना लगे। तो देखिए, ऐसे आपको मिक्स करके आईब्रोज़ को करना है बिल्कुल। ये देखिए, फिर आप कुछ भी देखिए कंसीलर भी यूज़ कर सकते हैं आईब्रोज़ को शेप करने के लिए। मेरे पास कंसीलर नहीं था तो मैंने फाउंडेशन का यूज़ किया। और देखिए, हमेशा एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें, आपकी स्किन का जो टोन है आप उससे एक नंबर लाइट शेड लें। हमेशा लोग ये गड़बड़ी करते हैं कि देखिए, जब भी कोई वीडियोज़ में दिखाते हैं कि उन्होंने एकदम लाइट शेड लिया तो आप लोग भी लाइट शेड लेते हैं। देखिए, अगर आपका डस्की कलर है तो आप बिल्कुल भी फेयर कलर ना लें, अपने शेड से एक नंबर दो नंबर लाइट लेना है, इससे ज़्यादा आपको बिल्कुल भी नहीं जाना।
तो देखिए मेरा डस्की, मेरे जो क्लाइंट थे उनका कलर डस्की था, तो मैंने नेचुरल थोड़ा सा एक नंबर शेड मैंने लाइट लिया। और आप कंसीलर का भी यूज़ कर सकते हैं, फाउंडेशन का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको स्पेशली ऐसे कुछ लेने की ज़रूरत नहीं कि आप कंसीलर ही करें। देखिए मैंने हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से उसको फिल किया है, जो मैंने आईब्रोज़ को कलर किया था, फिल किया था आईब्रोज़ पेंसिल से। ये देखिए ऐसे करके बहुत हल्के हाथों से आपको शेप करना, बिल्कुल जो आपकी लाइन होती है, जो आप एक लाइन क्रिएट करते हो वो बिल्कुल भी टेढ़ी मेढ़ी ना हो, क्योंकि देखिए आप आईब्रोज़ करने के बाद अगर लाइन टेढ़ी जाएगी तो फिर आईब्रोज़ की शेप भी आपको वैसी ही नज़र आएगी। तो इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है, बिल्कुल एकदम फिनिशिंग के साथ आपको आईब्रोज़ को हाईलाइट करना है। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल हल्के हल्के, देखिए मैं, मेरे कस्टमर का कलर आपको दिख रहा होगा, सेम वैसे ही मैंने दो नंबर शेड एकदम लिया है उनका फाउंडेशन का। अब ब्यूटी ब्लेंडर से मैंने हल्का हल्का फाउंडेशन से वही जो फाउंडेशन मैंने, जिससे मैंने उनकी शेप को हाईलाइट किया था, आईब्रोज़ को अच्छे तरीके से एक शेप दी थी, उसी से मैंने आईब्रोज़ को जो डार्क सर्कल थे उसी से मैंने कवर कर दिया। वही बेस मैं अगर पूरे फेस पे भी अप्लाई करूँगी तो इक्वल उनके फेस पे आना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से डैप डैप करके आपको बिल्कुल बिल्कुल एकदम लगे ना कि हमने एक्स्ट्रा कुछ लगाया है, क्योंकि ये देखिए इसलिए होता है जो आप आईब्रोज़ को शेप करते हो, जो आईब्रोज़ पेंसिल लगाते हो, जो कलर लगाते हो, जो जो भी लगाते हो, उसके बाद अगर आप ये लगाने के बाद करोगे तो बहुत नेचुरल शेड देगा। तो ये देखिए मैंने अच्छे तरीके से उसको बिल्कुल, अगर आपको लगता है कहीं से भी उन्नीस बीस अपनी आईब्रोज़ में, तो जो आपका ब्रश है उसको हल्का सा आपने फिर से थोड़ा सा फाउंडेशन लेके उसको जो भी आईब्रोज़ आपको लगता है ऊपर नीचे है उसको इस तरीके से आप अपनी शेप को बिल्कुल बराबर कर सकते हैं। और देखिए मैं हमेशा आपको बोलती हूँ जो आपकी शेप है आप उसको उसको इन्हेंस करें, ये नहीं है कि आपको ओवर कुछ भी करना है। अगर आप ओवर करेंगे तो वो अलग से नज़र आएगा। देखिए वीडियोस में नहीं नज़र आता, अगर सामने से आपकी नेचुरल आईब्रो है और आप उस पर ब्लैक कलर लगा रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा ओवर लगेगा, वो बिल्कुल भी आपके फेस के ऊपर नहीं जाएगा। तो ये देखिए मुझे कमेंट करके बताना मेरी आईब्रोज़ आपको फिल करना कैसा लगा, क्योंकि देखिए मुझे काफ़ी कमेंट आए थे कि मैम आप आईब्रोज़ फिल करना बताइए। तो ये देखिए मेरी वीडियो कैसी लगी आप लोगों को। Thank.